नमस्कार दोस्तों, education ki nai duniya में आपका स्वागत है। मैं जितेंद्र कुमार जौली। यदि आप Ph.D. में एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये आपके लिए सुनहरा अवसर है। महात्मा ज्योतिबा फूले रुहेलखंड विश्वविद्यालय बरेली द्वारा Ph.D. में एडमिशन लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आवेदन शुल्क कितना रखा गया है, आवेदन करने के लिए न्यूनतम योग्यता क्या निर्धारित की गई है और आवेदन करने की अंतिम तिथि क्या है। साथ ही साथ Ph.D. एडमिशन से जुड़ी बहुत सारी बातें इस वीडियो में हम बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। आइए शुरुआत करते हैं। यदि आप Ph.D. करना चाहते हैं तो Ph.D. के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या निर्धारित की गई है, इस बारे में बात करते हैं। तो जिस विषय में आप Ph.D. करना चाहते हैं उस विषय में आपका स्नातकोत्तर अवश्य होना चाहिए। यदि आप स्नातकोत्तर नहीं हैं और स्नातकोत्तर के समकक्ष आपके पास कोई अन्य उपाधि है तो आप यहां अप्लाई कर सकते हैं। स्नातकोत्तर में आपके न्यूनतम 55% अंक अवश्य होने चाहिए। यदि आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या विकलांग श्रेणी से आते हैं तो आपको यहां पर न्यूनतम अंकों में 5% की छूट दी गई है। यदि आपके 50% अंक स्नातकोत्तर में हैं तो भी आप यहां पर आवेदन कर सकते हैं।
वे छात्र जो स्नातकोत्तर उपाधि के अंतिम वर्ष अंतिम सेमेस्टर की परीक्षा दे चुके हैं या दे रहे हैं, ऐसे समस्त छात्र प्रवेश प्रक्रिया में सम्मिलित होने हेतु अर्ह होंगे यदि वे अंतिम परिणाम में न्यूनतम अर्हता के मानकों की पूर्ति करने में सक्षम होते हैं। सामान्यतया एक अभ्यर्थी को उसी विषय में Ph.D. उपाधि हेतु शोध करने की अनुमति होगी जिसमें उसने स्नातकोत्तर उपाधि प्राप्त की है। पाठ्यक्रम कार्य यानी कि कोर्स वर्क को सम्मिलित करते हुए Ph.D. उपाधि की न्यूनतम अवधि 3 वर्ष है और अधिकतम अवधि 6 वर्ष है, यानी कि कैंडिडेट को 3 साल से लेकर 6 साल के बीच में अपनी Ph.D. पूरी करनी होगी।
आइए अब प्रवेश प्रक्रिया की बात करते हैं। प्रवेश प्रक्रिया विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी के नियम अनुसार होगी और यहाँ पर अभ्यर्थियों को दो वर्गों में बांटा जाएगा। नंबर एक, ऐसे अभ्यर्थी जिनको Entrance Exam देना होगा और नंबर दो, ऐसे अभ्यर्थी जिनको Entrance Exam में छूट मिली हुई है, यानी कि उनको Entrance Exam नहीं देना है। दोनों ही प्रकार के अभ्यर्थियों को इंटरव्यू में बुलाया जाएगा और इनका जो चयन है वो इंटरव्यू में होने वाले प्रदर्शन पर निर्भर करता है। साक्षात्कार मंडल का निर्णय अंतिम एवं सर्वमान्य होगा। अब बात करते हैं ऐसे अभ्यर्थियों की जिनको प्रवेश परीक्षा में छूट प्रदान की गई है, यानी कि इन अभ्यर्थियों को प्रवेश परीक्षा नहीं देनी है, सीधे इन लोगों को साक्षात्कार के लिए बुलाया जाएगा। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने CSIR या फिर यूजीसी नेट किया है उन लोगों को यहाँ पर छूट प्रदान की गई है। साथ ही साथ JRF या फिर सिलेक्ट करने वाले अभ्यर्थियों को भी छूट दी गई है। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने GATE या जीपीएटी की परीक्षा नब्बे प्रतिशत या इससे अधिक अंकों से पास की है, उन लोगों को भी यहाँ पर लिखित परीक्षा में नहीं शामिल होना है। महात्मा ज्योतिबा फुले रुहेलखंड विश्वविद्यालय के शैक्षणिक विभागों एवं विश्वविद्यालयों से संबद्ध राजकीय अनुदानित महाविद्यालयों में स्वीकृत पदों के सापेक्ष नियुक्त ऐसे स्थायी सहायक आचार्य, सह आचार्य एवं आचार्य जिन्होंने अपना परिवीक्षा काल सफलतापूर्वक पूर्ण कर लिया हो एवं स्थायी रूप से दो वर्ष की अविच्छिन्न सेवा का अनुभव रखते हो, उन सभी को भी यहाँ पर प्रवेश परीक्षा नहीं देनी है। इन लोगों को भी प्रवेश परीक्षा में छूट प्रदान की गई है। कर्नल अथवा समकक्ष स्तर के थल, जल एवं वायु सेना में कार्यरत ऐसे अभ्यर्थी जिनका सेवा काल पंद्रह वर्षों से कम नहीं हो एवं उन्होंने रक्षा एवं सामरिक अध्ययन में Ph.D. हेतु आवेदन किया हो, इनको भी यहाँ पर प्रवेश परीक्षा में छूट प्रदान की गई है। यदि आप Ph.D. में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस डॉक्यूमेंट को आप आराम से पढ़ लीजिएगा, इसमें बहुत सारी जानकारियां आपको मिलेंगी। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाकर इसको सीधे डाउनलोड कर सकेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। यदि पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब बात करते हैं आवेदन शुल्क की। अनारक्षित एवं पिछड़ा वर्ग के जो कैंडिडेट हैं उनको बारह सौ रुपये आवेदन शुल्क जमा करना होगा। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के जो कैंडिडेट हैं उनको छः सौ रुपये आवेदन शुल्क जमा करना होगा। यदि आप ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आपको जाना है mjpru.ac.in की साइट पर। जैसे ही आप इस साइट पर पहुंचेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको खुला मिलेगा। आपको नीचे जाना है, यहाँ पर एक लिंक दिखाई देगा Ph.D. डिटेल्स, इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। इस लिंक पर क्लिक करने के बाद आप फिर से एक नए पेज पर पहुंच जाएंगे और यहाँ एक लिंक दिखाई देगा PhD online entrance exam form, इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। इस लिंक पर क्लिक करने के बाद आप फिर से एक नए पेज पर पहुंच जाएंगे। यहां आपको एक और लिंक दिखाई देगा apply for PhD entrance examination 2019, इस लिंक पर क्लिक कर देना है और इस लिंक पर भी क्लिक करने के बाद आप फिर से एक नए पेज पर पहुंच जाएंगे। इस पेज पर बहुत सारी डिटेल दी हुई है, इसको पढ़ लीजिएगा, ये फार्म भरने में आपके काम आएगी। यहाँ पर नीचे जब आप पहुँचेंगे तो एक बॉक्स दिखाई दे रहा होगा I have read and understood, इस बॉक्स पर आपको क्लिक कर देना है। इस बॉक्स पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे राइट का निशान आ जाएगा। उसके बाद नीचे आपको दो कैटेगरी दी हुई हैं, अप्लाई फॉर एग्जेम्प्टेड कैटेगरी, इस कैटेगरी में उन कैंडिडेट को अप्लाई करना है जिन्होंने नेट किया है, जेआरएफ किया है, सिलेक्ट किया है, गेट किया है या फिर अन्य किसी प्रकार का उनको रिलैक्सेशन मिल रहा है। अन्य सभी कैंडिडेट को apply for non exempted category में क्लिक करने के बाद अपना फार्म ऑनलाइन भरना है।
Ph.D. में एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 5 सितंबर 2019 है। तो 5 सितंबर 2019 से पहले आवेदन कर दीजिए ताकि आपको किसी प्रकार की समस्या का सामना ना करना पड़े।